लो दोस्तों नमस्कार स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल में दोस्तों आज बात करेंगे टेरिटोरियल आर्मी की OPCL बेप साइट पर आप सभी के लिए OPCL नोटी पी के संजारी कर दिया गया है कुल कितने पदो पर भरती निकाली गई है कौन-कौन से कैंडिडिट इस फॉर्म को फील कर पाएंगे किस राज जोर जिली के लिए ये भरती निकाली गई है कहां से आपको फॉर्म फील करना होगा सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी दोस्तो बस वीडियो को आप टूटल कंप्लीट देखते रहेगा तभी सभी क्यूशन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे फॉर्म को कैसे फिल करना होगा किस राज जोर जिले के कैंडिडेट फॉर्म को फिल कर पाएंगे सारी जानकारी आपको दी जाएगी दोस्तो इस भरती की जो OPCL notification है यानि कि इस भरती की OPCL notification वो इसी बेप साइड पर जारी कर दिया गया है फॉर्म को फिल कैसे करेंगे कहां यानि किस राज जोर जिले के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे कहां के कैंडिडेट फिल कर पाएंगे सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी तो दोस्तों बीना टाइम को वाई चलिए सुरू करते हैं आप सभी को जो इस भरती की OPCL notification जारी किया गया है उस पर लेके चलते हैं आपको तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप सभी को आईए बता दिया जाए सौर्ट में सबसे पहले आप सभी को जानकारी दी जाएगी तो आप देख पा रहे होंगे Organization name यहाँ पर TA Army Vacancy है एक्जाम name आप देख पा रहे होंगे जो कि TA भरती निर्धारित की गई है और यहाँ पर application mode आप देख पा रहे होंगे यानि कि online माध्यमसिस फोर्म को आपको आविदन करना होगा और यहाँ पर job category के बारे में बात करेंगे तो आपको बता दिया जाए defense job है और दोस्तों आप सभी को बता दिया जाए कि जिन candidate को यह नहीं पता कि हम किस zone से belong करते हैं हम किस राजजोड जिले से और किस zone से belong करते हैं तो आप सभी को सारी जानकारी से वीडियो में दी जाएगी तो यहाँ पर job location के बारे में बात कर लिया तो आपको बता दिया ज किसी भी कोने से belong करते हैं तो आप इस फोम को आविदन कर पाएंगे इक्जाम नेशन सेंटर के बारे में आपको बता दिया जाए तो आप देख पारेंगे आप जहां भी को एप्लाइ करते समय जहां भी आप अपना सेंटर चूच करना चाहते ह। आप चूच कर पाएंगे आल इंडिया के किसी भी कोने में आपकी एक्जाम हो जाएगी और यहां पे आईए दोस्तों बात कर लिए इस फोम को apply करने के लिए application यानि apply mode क्या होगा तो direct भरती आपकी की जाएगी who can apply यहाँ पे आईए बात कर लिए यहाँ पे आईए बात कर लिए यहाँ आप देख पा रहे होंगे all over इंडिया यानि कि इंडिया के सारे candidate किसी भी state से बिलॉँग करते हैं तो फोम को आवेदन कर पाएंगे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोस्तों जो कि किसी भी य इस फोम को आवेदन कर पाएंगे टेरिटोरिल आर्मी भरती की आईए बात के लिए किस कैटेगरी के यानि की कौन कौन से पद किस कैटेगरी में निकाले गए हैं तो यहाँ पे आपको बता दिया जाए तो आप देख पा रहे होंगे जो कि पहला पद जो यहाँ पे निका काले गई है सोलजर finance के पद अपर भृति निकाली गई है यहाँ पे आप देख पार कियोंगे इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे और यहाँ पर आयए बात कर लीजाए यहाँ आंप पारे होंगे जो कि एक्स सर्विसमेन सोलजर जीडी यहां पे भरती यानि कि एक्स सर्विसमेन के पद उपर भी भरती निकाले गई है एक्स सर्विसमेन हवलदार के पद उपर भी भरती निकाले गई है दोस्तों आप देख पारे होंगे और यहां पे जे सियो एक्स सर्विस जो कि आप जोन फर्स्ट के बारे में सबसे पहले आपको बता दिया जाए तो आप देख पाइए होंगे जो कि यहां पे प्रयाग राज और यहां पे आप देख पारे होंगे दोस्तों हिमांचल प्रदेश और यहां पे जम्मू कस्मीर पंजाब इस्टेट के कैंडिडेट इस फॉम को आवेदन कर पाएंगे देल ही चतीस गड़ और यहां पर इंडिया यानि की इंडिया के सारे जोन फर्स्ट में जोन फर्स्ट के इतने हैं और जोन सेकंड में जो कैंडी डेट आते हैं उनको आपको बता दिया जाए तो आप देख पार होंगे बिहार मध्ध प्र यहां पर आप देख पार होंगे मेगालाय मनिपुर त्रिपुला नागालंड और यहां पर सिक्किम वेस्ट वंगाल मिजोरम और यहां पर आंधर प्रदेस एंड अंडमार निकोवर भी यहां पर निधारित कि यह गये हैं जोन फर्ड के बारे में तो आपको बता दिया ज चैन परक्रीया के बारे में बात करेंगे वहां कि पा रहा होगे। लोल्यक्षट भी आपको दिखानी होगी और यहां पर ढूपको मेडिकल भी आपका होगा यैनि कि आपको कहने का मतलब यह है कि आपका मेडिकल टैस्ट भी होगा रिटेश के KS लेक्ष इप करते हैं तो आप फॉर्म को आवेधन कर पाएंगे लास्ट में आप सभी को फाइल मेड़ भी बना के दी जाएगी और दोस्तों यहां पर आये बात कर लिए इस फॉर्म को आवेधन करने के लिए आपकी एज कितनी निधारित की गई है तो आपको बता दिया जाए तो आप द कर पाएंगे और यहांपे आपको बता दिया जाएगा तो एक सो साथ सेंट मीटर की हाइट होनी चाहिए वह भी में जैल के लिए तो और यहां पे आपको बता दिये जाए आप चैस्ट के बारे में आपको बता दिये जाए तो 77 से लेकर 82 के वीच में आपका चैस्ट होना चाहिए यानि कि 77 इंच से 82 के इंच यानि कि 82 इंच के आपका चैस्ट होना चाहिए वेट यहां पे 50 किलो का यानि कि आपका वजन 50 क लोका होना चाहिए और यहाँента यह बात कर लिघे आपको इस सैलरी के बारे में यारे में और यहाँえー पर भर्ठ पोश्टों के लिए जो अलग अलग भरती निकाले गए उसको आपको यानि कि उसके आधार पर आपको सेलरी दी जाएगी आईए एजुकेशन कॉलिफिकेशन के वारे में बात कर लिए तो सबसे पहले यहां पे आपको बताएंगे के सॉलजर जीडी पोश्ट के लिए जो भरती निकाले गई है उसमें सिंपल और सिंपल दसंवी के पास भी केंडिय डियेत आवेधिन कर पाएंगे कम से कम हर सब्जेक्ट में 33 परसेंट से 45 परसेंट के बीच में माक्स आपके होने चाहिए सिंपल और सिंपल दस भी और बार चाहिए आपको होनी चाहिए और यहां पर आईए बात कर ली जाए यह जो भरती निकाले है इसके लिए आठवी और दस्वी की पास candidate इस form को आवेदन कर पाएंगे ITI का certificate भी आप सभी के पास होना चाहिए दोस्तो अधिक जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दे कि OPCL website पर आप OPCL notification को भी चेक कर पाएंगे और यहां पर how to apply यानि कि form को कैसे apply करना होगा इस भरती की सुरुवाती और last date क्या होने वाली है आपको यहां पर सबसे पहले बता दिये जाएं कि form को feel कैसे करना होगा form को feel आपको इस प्रकार से करना होगा जो कि photo and signature light color background photo आपके पास होना चाहिए education certificate अच्छा pen card और अधार कार भी आपके पास होना चाहिए दोस्तो अगर pen card अधार कार आपके पास नहीं तो कोई दूसरा document लगा कि इस form को proof यानि कि आवेधन आप कर पाएंगे और दोस्तों यहां पे आप सभी को बता दिये जाए तब आप इस प्रकार से आप फॉर्म को feel कर पाएंगे और यहाँ पर आए बात कर लिये यह जो भरती निकाली गई है इसमें आपको कैसे आविदन सुल्क जमा करना होगा तो यहाँ पर टेरिटोरिल आर्मी के जो भरती निकाली गई है इसमें सभी स्टेट के जनरल है उनके लिए फीज बिल्कुल फूरी है payment mode यानि कि payment कैसे आपको जमा करना होगा तो आपको बता दिये जाए payment जो जमा करना होगा ओं-लाइन माधम से आपको payment जमा करना होगा जो कि credit card debit card net banking इü चलां सुल के माधम से आपको payment जमा करनी होगी और दोस्तों यहां और लाज़ डेट अभी तक निर्धारत नहीं की गए कि इस भरती की सुरुवाती और लाज़ डेट क्या होने वाली है तो दोस्तों आसा करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आये होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल पर जो भी नया कैंड इरेट है चैनल को सब् बता दें कि आप किस राज़ोर जिले से ब्लॉंग करते हैं आप अपने राज़ोर जिले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए ताकि आपके राज़ोर जिले से कोई भी नया नोटिपिकेशन कोई नई भरती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के से सबसे पहले बता सकें आज के लिए बस इतना है तब तक के लिए जैहिंद वंदे मात्रम